हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। इस अंक में हम बात करेंगे vrishabh rashi के जातक अप्रैल के महीने में क्या विशेष उपाय करें। अप्रैल का महीना अपने आप में बड़ा ही महत्वपूर्ण महीना है। सनातन धर्म के हिसाब से जिस धर्म को हम लोग मानते हैं, हम नए वर्ष में प्रवेश करने जा रहे हैं संवत 2078 में। भगवती के पूजन के साथ, घंटा शंखनाद के साथ, प्रातःकालीन उदय सूर्य के साथ, सूर्य की नई रश्मियों के साथ हम नए वर्ष में पदार्पण करेंगे संवत 2078 में। इस महीने राशि से संबंधित उपाय आप लोग जरूर कीजिएगा ताकि आपका नया वर्ष बहुत अच्छे से हो। दूसरी बात, इसी महीने में बहुत सुंदर सुंदर तीज और पर्व भी हैं, सभी का आपको संपूर्ण लाभ मिल सके। इस अंक में जो हम उपाय बताएंगे वो किस किस के लिए हैं, कौन कौन कर सकता है, सुन लें। जिन साधकों की vrishabh rashi है वो करें, जिनका वृषभ लगन है वो करें, जिनको पुकारते नाम से जिनकी वृष राशि बनती है Taurus, वो करें। ठीक है। दूसरी बात, प्रतिदिन हमें राशि के संबंधित उपाय करने की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि रोज ग्रह नहीं बदलते हैं। जब ग्रहों का बदलाव होता है महीने में तो आप एक सप्ताह दो सप्ताह भी अपनी राशि का उपाय कर लेंगे तो बहुत है। आइए इस महीने ग्रहों का परिवर्तन क्या है, अपनी जानकारी के लिए आप ये भी जान लें। सूर्य 14 अप्रैल से मेष राशि में चले जाएंगे। मंगल राहु के साथ युतिबद्ध हैं, कब तक? 14 अप्रैल तक। और किस राशि में है? आपकी राशि में चल रहे हैं। vrishabh rashi में राहु और मंगल एक साथ बैठे हुए हैं, जो कि अच्छे नहीं माने जाते। मंगल 14 अप्रैल को निकल जाएंगे और मिथुन राशि में चले जाएंगे, राहत मिलेगी। बुध 16 अप्रैल से मेष राशि में, बृहस्पति कोई राशि नहीं बदल रहे हैं, महीना भर जिस राशि में थे उसी में रहेंगे। शुक्र 10 अप्रैल से राशि बदलेंगे, मीन से मेष में चले जाएंगे। शनि का कोई बदलाव नहीं है, शनि मकर में है, मकर में ही रहेंगे। राहु का कोई बदलाव नहीं है इस महीने राशि में, वृषभ में, वृषभ में रहेंगे। केतु वृश्चिक में है, वृश्चिक में रहेंगे। केतु का भी इस महीने कोई राशि परिवर्तन नहीं है।
चार ग्रह राशि बदल रहे हैं करीब और चार पांच ग्रह राशि नहीं बदल रहे हैं। राशियों का ये प्रभाव सभी के ऊपर शुभ स्थिति उत्पन्न करे, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए वो बता रहा हूँ। आइए पहले जान लेते हैं इस महीने की ऐसी कौन सी तारीखें हैं जो आप लोगों को सावधानी से गुजारनी है। चार अप्रैल, बाईस अप्रैल, तेईस अप्रैल, चौबीस अप्रैल और तीस अप्रैल। इन तारीखों में सावधान रहें, मतलब किसी से फालतू की बहस न करें, वाद विवाद न करें, मतलब ऐसे झंझट से बचने का ही प्रयास करें तो आपके लिए अच्छा है। यह महीना आपकी पॉकेट को हिला सकता है, खर्च अधिक करा सकता है, स्वास्थ्य की गड़बड़ियां रह सकती हैं और स्किन समस्याएं, त्वचा से संबंधित रोग इस महीने आपको कहीं ना कहीं आ सकते हैं। बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिनमें आपको अरुचि पैदा हो सकती है, मन में अशांति पैदा हो सकती है, लेकिन जैसे ही आपकी राशि से मंगल बाहर निकलेंगे, चौदह अप्रैल को समझ लीजिएगा मंगल राशि बदल जाएंगे, वृषभ से मिथुन में चले जाएंगे, राहत की घड़ियां प्रारंभ होनी चाहिए। और वैसे भी तेरह अप्रैल से भगवती का जागरण प्रारंभ हो जाएगा, उनकी पूजा प्रारंभ हो जाएगी, तो भगवती का आशीर्वाद भी आपको मिल जाएगा। खैर, भगवान से बेहतर नहीं जानता हमारा भविष्य क्या होगा, लेकिन हम भगवान की ही प्रार्थना करके भविष्य को सुंदर तो बना सकते हैं। आइए अब हमें क्या उपाय करने हैं। मैंने शुरू में बता दिया था कि कौन-कौन ये उपाय कर सकते हैं, वो लोग ये उपाय करें जो मैं बताने जा रहा हूँ। आपकी राशि के स्वामी कौन है? शुक्र हैं। शुक्र का रंग जो होता है वो किरमिश यानी कि ऑफ वाइट कह सकते हैं इसको हम, ऐसा रंग होता है। साथ में शुक्रवार के ऊपर इनका आधिपत्य होता है। अब शुक्र के उपाय करने से राशि पे तो प्रभाव आता ही आता है, उन लोगों को भी आता है जो शुक्र से संबंधित कार्य करते हैं, जैसे कपड़े का काम करते हैं, चीनी का काम करते हैं, ब्यूटिशियंस हैं जो ब्यूटी पार्लर का कार्य करते हैं, आ, फिल्मी लाइन से संबंधित जो कार्य करते हैं, ऐसे लोगों को अनेक प्रकार के लाभ मिलने चाहिए उपाय से। अब आप क्या करेंगे कि साहब सुगंधित सौंफ ले लें, आजकल बाज़ार में मिल जाती है आराम से, सुगंधित सौंफ ले लें और उस सुगंधित सौंफ में मिश्री रख लें। मिश्री भी शुक्र की मानी जाती है और चंद्र की मानी जाती है। आप दोनों समय भोजन के बाद थोड़ी थोड़ी सी लिया करें। जैसे आपने भोजन कर लिया, और वैसे भी आजकल आप देखते हैं जितने भी रेस्तरां हैं वहाँ आपको बाद में एक कटोरी सी में रख के दी जाती है ना, मिश्री सौंफ दी जाती है।
तो ये प्रचलन तो पहले से ही है, लेकिन घर में उस दिन आप थोड़ी सी भोजन के बाद मिश्री और सौंफ ले लिया करें। लेकिन जब लें तो मनी मन क्या बोलें, एक दो बार ओम शुक्राय नमः। धातु का और अन्न का हमारे शरीर के ऊपर बहुत अच्छा प्रभाव आता है। ऐसा आपको किस दिन करना है? दो या तीन शुक्रवार ऐसा करें, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। गोल्ड में शुक्र का वास होता है, चांदी में भी शुक्र बसते हैं, लेकिन आधिपत्य चांदी के ऊपर चंद्रमा का होता है। शुक्रवार के दिन गोल्ड जरूर पहना जाए, हिफाजत के साथ, सुरक्षा के साथ। थोड़ा बहुत गोल्ड पहने, घर में है गोल्ड ज़रूर पहने, या गोल्डन किनारी वाला कोई भी वस्त्र पहने, सुनहरे कपड़े जिसे कहते हैं, है ना, हल्का सा सुनहरा सा सुरमई से रंग के कपड़े पहने, उससे भी आपको आनंद आएगा। घड़ी पहनते हैं हम, है ना, तो उसमें गोल्डन रंग का फीता या जो भी हम चैन वैन लगवाते हैं वो ऐसी होनी चाहिए। दूसरी बात, एक चीज़ और ध्यान रखें कि शुक्रवार के दिन लक्ष्मी माता को आप खीर अर्पण करें। महिलाएं तो इतना कर ही सकती हैं कि जिनकी राशि वृषभ है, शुक्रवार के दिन लक्ष्मी जी को खीर, गुलाब के फूल अर्पण करें और उन्हीं के सामने बैठ कर के एक बार श्री सूक्त का पाठ करें। सौभाग्य का जागरण होता है, राशि में विशेष प्रकार के परिवर्तन आते हैं। और पुरुष लोग क्या करें, महिलाओं का सहयोग करें। अब जब वो खीर भगवान को अर्पण कर दी जाए, भगवती लक्ष्मी को, तो प्रसाद के रूप में सब थोड़ा थोड़ा सा उसको ग्रहण करें, इससे भी बहुत अच्छा लाभ मिलता। एक उपाय और बता रहे हैं हम आपको, अपने किसी मित्र को, किसी भी मित्र को कोई वस्त्र भेंट दे सकते हैं, सेंट की शीशी दे सकते हैं, सेंट परफ्यूम दे सकते हैं, लेकिन विलायती नहीं हो, अंग्रेजी ना हो, देसी सेंट है ना, जैसे जिसे हम कहते हैं चमेली का इत्र, गुलाब का इत्र। आजकल इत्र भी बहुत महंगे महंगे आते हैं, छोटी से छोटी शीशी। कई बार दोस्तों में ये सब चीज़ें देते हुए हम अजीब से लगते हैं, तो भगवान को भी इत्र चढ़ाया जाता है। जी हाँ, आप अपने घर के दरबार में जो भी भगवान को पोशाक पहनाते हैं या किसी मंदिर में चले जाएं, छोटी सी सेंट की शीशी लेकर के और भगवान के वस्त्रों पे थोड़ा थोड़ा लगावें, भगवान को सेंट अर्पण किया जाए। बहुत पूजाओं में दुर्गा सप्तशती का जब यज्ञ किया जाता है और ऐसे विधान है, उसमें भगवती को, अनेकों देवी देवताओं को जो होता है इत्र भी, सेंट जो होता है खुशबू वाला, वो भेंट किया जाता है, अर्पण किया जाता है।
ऐसा भी करने से आपको बहुत सुंदर लाभ मिलेगा। और इसी के साथ साथ शुक्रवार के दिन किसी भी चैरिटेबल संस्था में या किसी आसपास के अनाथ आश्रम में या किसी ऐसे जहाँ मजदूर वर्ग ज़्यादा रहता हो या किसी हॉस्पिटल में, कहीं पर भी आप दूध बांट सकते हैं। दूध के पैकेट, पाउच, कुछ भी आप बांट सकते हैं, क्योंकि सफ़ेद रंग है ना, शुक्र से संबंध रखता है, दूध के पैकेट आप बांट सकते हैं। इनमें से जो भी उपाय आपको लगे कि हम आसानी से कर सकते हैं, अपने शुक्र के लिए ज़रूर कीजिएगा। शुक्रवार के दिन सफ़ेद कपड़े हम पहन सकते हैं और अपने शरीर में भी हम थोड़ा-थोड़ा सेंट लगा सकते हैं। अच्छा, उससे हमें शुक्र की वास आता है। मैंने लास्ट टाइम बताया था, एक हरी इलायची मुंह में रख लें, क्योंकि इलायची खुशबू होती है, खुशबू में शुक्र का वास होता है। और मनी मन ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः बीजात्मक मंत्र का शुक्रवार के दिन जप कर सकते हैं, इससे भी हमें लाभ मिलेगा। तो आज के इस अंक में जो भी मैंने बताया है आप करें, आपकी राशि के ऊपर अच्छा प्रभाव आएगा, आपके जीवन के ऊपर अच्छा प्रभाव आएगा। खास बात, हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के समस्त उपाय बताए हैं। आपकी, आपके परिवार में किसी की कोई और राशि भी हो सकती है, अपनी राशि को सुन करके वो अपने उपाय करें। 114 मुखी रुद्राक्ष पहनना भी आपकी राशि के लिए अच्छा रहता है। और आपके घर में यदि शुक्र की बात हमने की है, श्री यंत्र हो, तो श्री यंत्र के सामने धूप दीप करना भी शुक्रवार के दिन अच्छा रहता है। आशा करता हूँ इन उपायों में से अगर आप करते हैं तो आपको लाभ की प्राप्ति ज़रूर होगी। जय माँ इंद्राक्षी।
मुझे ये अंदर से विश्वास हो रहा था कि जो चीज़ दो तीन मैं ढूंढ रही हूँ, क्योंकि थोड़ी बहुत मैं भी भगवान में आस्था रखती हूँ, तो मैं ये सोची थी कि मुझे वो चीज़ें मिल जाएंगी। और रियली मुझे आज यहाँ बैठ के ऐसा लगा, जो आपने दो तीन चीज़ें करने के लिए बताई हैं, कि शायद मेरी समस्याओं का हल शुरू हो गया आज से।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।